नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और trickशाला में आप सभी का स्वागत है। अब से दोस्तों इस चैनल का नाम हो जाएगा trickशाला। तो आप लोग बताना कि नाम सही है कि नहीं सही है। शाला मतलब वो पाठशाला वाला शाला नहीं तो कुछ और समझ लो। तो simple interest, साधारण ब्याज जिसको बोलते हैं, वो आज हम समझेंगे। सीधा क्वेश्चन पे आते हैं। पहली बात, एक बात अब छोटी सी चीज़ आपको बता दूं, साधारण ब्याज को simple interest इसलिए एस आई इसको लिखते हैं। तो इसका फार्मूला होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। बहुत सिंपल होता है ये। इसी फार्मूले पे सारा साधारण ब्याज के सारे सवाल लगाए जाते हैं। कुछ और पूछ लेते यही उल्टा सीधा कर देते हैं बस। जैसे आर पूछ ले तो सौ को ऊपर ले जाएंगे, पी टी को नीचे ले आएंगे, ऐसे। चलो क्वेश्चन देखते हैं। तैंतीस इस प्रकार के क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, वही मैं लिया हूँ S S C C H L का क्वेश्चन है। तैंतीस सौ की एक धनराशि पर पाँच वर्ष का साधारण ब्याज इतना है, तो ब्याज की वार्षिक दर पूछ रहा है, मतलब रेट पूछ रहा है। तो रेट पूछे तो अब देखो इसी फार्मूले पर करेंगे, आर बराबर सौ को ऊपर एस आई पहले से दिया है गुणे सौ, अब पी टी नीचे, पी और टी देखो नीचे ला दिया, मतलब ये फार्मूला हो गया दर का। अब इसी पे सारा रख दो, तैंतीस सौ की धनराशि तो पी पी टी नीचे है, ब्याज है उन्नीस सौ अस्सी, तो देखो उन्नीस सौ अस्सी है नीचे, उन्नीस सौ अस्सी कहाँ है, ये एस आई है उन्नीस सौ अस्सी गुणे सौ बटे पी, पी मतलब मूलधन प्रिंसिपल तैंतीस सौ है, तैंतीस सौ लिख दो, गुणे टी, टी पाँच वर्ष दिया है तो पाँच लिख दो यहाँ पे बस। अब फाइनल कर दो इसको, ये डबल जीरो से ये डबल जीरो मतलब सौ खत्म, पाँच से ये कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, चार पैंतालीस मतलब अड़तालीस बन जाएगा, पाँच नवा पर पैंतालीस बचेगा तीन तीस, पाँच छंग तीस, तो ये भी खत्म, तीन सौ छियानवे आ गया। अब तैंतीस से तैंतीस से कम तैंतीस बचेगा क्या यहाँ पे, बचेगा छः और छः मतलब तैंतीस दूना, तो आ गया बारह। वार्षिक ब्याज दर आपका बारह परसेंट था, हो गया फाइनल। बस इसी सारा कहानी किस्सा इसी फार्मूले पे डिपेंड है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला देखो। अब इसमें क्या कह रहा है दोस्तों कि यदि एक रुपए पर एक माह का साधारण ब्याज एक पैसा है तो वार्षिक दर प्रतिशत कितना होगा। अब देखो एक रुपए पे एक पैसा मतलब एक रुपए में कितना पैसा होता है, आप बोलोगे सौ पैसा होता है। एक पैसा का मतलब एक परसेंट, सौ में से एक है ना, तो एक रुपए पे एक परसेंट एक महीने में लग रहा है। देखो कह रहा है कि एक माह का ब्याज जो है एक पैसा है, मतलब एक महीना एक परसेंट तो एक साल का बारह परसेंट, इसमें कुछ लगाना ही नहीं है। ये क्वेश्चन सीजीएल का है। अब इसको देखो, ये क्या कह रहा है कि चौदह सौ की एक राशि तीन वर्ष तथा चार महीने का साधारण ब्याज सात सौ है, तो ब्याज की वार्षिक दर क्या होगी? ध्यान से समझो। मूलधन क्या है? चौदह सौ है। तीन वर्ष और चार महीने, ध्यान से समझो, तीन वर्ष और चार महीने की बात कह रहा है जिसका साधारण ब्याज सात सौ रुपये है। तो देखो साधारण ब्याज मालूम है हमको, चौदह सौ मूलधन है, मूलधन गुणे दर, दर हम पूछ रहा है, लिख दो आर है ना, गुणे बटे सौ तो लिखोगे ही। अब समय क्या लिखोगे यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ये कह रहा है दोस्तों कि तीन वर्ष और चार महीने, तो हम ऐसा क्यों ना कर लें कि एक साल को चार चार महीने में बांट दे, तो कितने चार महीने एक साल में होते हैं? आप बोलोगे तीन, चार तिया बारह, चार चार महीने अगर बांटोगे एक साल को तो तीन बार बटेगा, मतलब चार महीने फिर चार महीने फिर चार महीने। तो जब ये चार महीना यहाँ दे दिया गया है तो हम साल को भी चार चार महीने में डिवाइड कर देते हैं, तो एक साल बराबर तीन हो जाएगा। तो कितना साल है? तीन साल, तीन साल बराबर नौ साल हो जाएगा, नौ साल नहीं मतलब नौ, तो तीन साल बराबर नौ हो गया, प्लस एक ये है ही है, दस हो गया। तो यहाँ पे दस लिख दो, और हम दस लिख के इस वर्ष नहीं है ये, ये चार चार महीने का है, ठीक है, चार मासिक, जैसे होता है ना कि त्रैमासिक, छमाही, वैसे चार माही, ठीक है। तो चार माही निकाल लो, पहले चार माही निकाल लो, फिर वार्षिक ऑटोमेटिक निकाल लोगे। तो देखो दस से ये जीरो कटा, एक से ये कट गया, ये बन गया एक सौ चालीस, आर बराबर हो जाएगा सात सौ बटे एक सौ चालीस, तो ये ये कट गया चौदह पंचे सत्तर। तो ये चार महीने का जो ब्याज दर आया वो पाँच आया। तो बारह महीने का क्या होगा? आप बोलोगे तीन से गुणा कर दो और क्या करना है, तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह उत्तर हो जाएगा। बात समझ में आया ना? चार महीने का ब्याज आया दोस्तों पाँच, तो तीन मतलब बारह महीने का क्या आएगा, पाँच तीन पंद्रह। ये वाला देखो, ये कह रहा है दोस्तों कि पचहत्तर सौ की, बहुत खास क्वेश्चन है ये, एक राशि को दो भागों में विभाजित किया गया है, पहले भाग पर 12% की वार्षिक दर से साधारण ब्याज, दूसरे पर 18% की वार्षिक दर से साधारण ब्याज के बराबर है। कुल रुपया है पचहत्तर सौ, हमको नहीं मालूम, जैसे पचहत्तर सौ रुपया मैंने दो लोगों को दे दिया, एक आपको दिया एक आपको दिया, है ना। कई लोग देख रहे हो फिलहाल, वैसे तो ज़्यादा लोग इस पे देख रहे नहीं अभी, लेकिन फ्यूचर में मुझे उम्मीद है कि बहुत लोग आओगे और जाओगे कहाँ। देखो पचहत्तर सौ रुपये दो भागों में बांट दिया, दो लोगों को दे दिया, एक पे अठारह परसेंट ब्याज लगाया, दूसरे पे बारह परसेंट ब्याज लगाया, लेकिन कम ज़्यादा लगाया, एक पे बारह परसेंट लगाया, दूसरे पर अठारह परसेंट लगाया, लेकिन फिर भी ब्याज बराबर ही आ रहा है। दोनों लोग ब्याज बराबर ही दे रहे हो मुझे, पैसा में फर्क है इसका मतलब है ना। अब देखो बारह परसेंट एक है अठारह परसेंट, हमको पैसा नहीं मालूम, लेकिन फिर भी दोनों बराबर आ रहा है, दोनों बराबर आ रहे है। इसको रेशियो में अगर करोगे दोस्तों तो ध्यान से सुन लो, पचहत्तर सौ जो रुपए की बात करोगे भाई उसको कितना दिया गया, उसको कितना दिया गया, तो जब दोनों बराबर है ना तो रुपए में भाई दोनों का उल्टा हो जाएगा। मतलब जो बारह परसेंट जिसको ब्याज दे रहा है उसका अठारह पर मतलब हो जाएगा रुपया, और जो अठारह परसेंट ब्याज दे रहा है उसका बारह रुपया हो जाएगा। अनुपात की बात करें तो अब अठारह अनुपात बारह, इसको भाई ये अनुपात है तो छाट छोट के छोटा कर दो, तो अठारह अनुपात बारह, छः तिया अठारह और छः दूना बारह, तीन अनुपात दो हो जाएगा। मतलब थ्री इस टू टू के अनुपात में दोनों को पैसा दिया गया है, ये बात क्लियर हो चुका है। अब ऐसे लगाना जब एग्जाम में आया तो अब इसको पचहत्तर सौ को हम भाई तीन अनुपात दो है तो ये पचहत्तर सौ, पचहत्तर सौ है मान लो, तीन अनुपात दो है, तीन दो पाँच। पूछ क्या रहा है कि प्रत्येक भाग पर एक वर्ष के लिए ब्याज क्या मिलता है। अच्छा ब्याज पूछ रहा है तो पहली एक का रुपया निकाल लो, ब्याज ऑटोमेटिक निकल जाएगा। तो अगर पाँच से भाग तो कितना आ जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, मतलब एक अनुपात का मान पंद्रह सौ है, तो पंद्रह दूना तीस, एक को तीन हजार दिया गया है, पंद्रह तीन पैंतालीस, दूसरे को पंद्रह सौ दिया गया है। जिसको तीन हजार दिया गया उसका अठारह परसेंट ब्याज है, जिसको पैंतालीस सौ दिया उसका बारह परसेंट ब्याज है। अब अठारह तीन चौवन, पाँच सौ चालीस ये ब्याज देता है तो ये भी पाँच सौ चालीस ही देगा। बारह से गुणा करो, बारह पंचे साठ, बारह चौका अड़तालीस, अड़तालीस छः चौवन, मतलब इसका भी देखो पाँच सौ चालीस आ रहा है, इसका भी पाँच सौ चालीस आ रहा है, मतलब ब्याज पाँच सौ चालीस दे रहा है, दोनों बराबर है। बात समझ में आया ना एकदम। ये जो इसको उल्टा कर दो बस रेशियो में, वही। अब इसको देखो, कह रहा है कि किसी धनराशि पर किसी वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज मूलधन का पच्चीस बटे सोलह है, यदि दर प्रतिशत तथा वर्षों में समय को निरूपित करने वाली संख्या बराबर हो। मतलब ध्यान से समझो, दर समय दोनों बराबर है, ब्याज पच्चीस बटे सोलह है, तो ब्याज पच्चीस बटे सोलह है किसका, मूलधन का। तो मूलधन हमने माना एक्स, मूलधन क्या माना एक्स, तो साधारण ब्याज का सूत्र लगाते हैं। साधारण ब्याज तो दिया है ना पच्चीस बटे सोलह, किसका पच्चीस बटे सोलह, मूलधन का, बराबर मूलधन एक्स है ना, ये तो बता रहा है कि माना हमने एक्स मूलधन और ब्याज ये बता रहा है कि उसका पच्चीस बटे सोलह है। अब एक्स गुणे दर कह रहा है कि दर गुणे आर और समय भी आर लिखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि कह रहा है कि दर और समय दोनों बराबर है। जब दोनों बराबर है तो ऐसे लिख दिया बड़े सौ। अब इसको सॉल्व कर दो, एक्स से एक्स गायब, दोनों तरफ है ना गायब। अब सौ को उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा पच्चीस सौ बटे सोलह, सिर्फ सोलह होगा, बराबर आर का स्क्वायर हो जाएगा, ये दोनों आर है ना। अब देखो हो गया काम खत्म। अब आर बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस सौ का वर्गमूल और सोलह का वर्गमूल। पच्चीस सौ का वर्गमूल होता है पचास दोस्तों, और सोलह का वर्गमूल होता है चार, और आर बराबर पचास बटे चार। तो देखो ये कट जाएगा, हो जाएगा बारह चौके अड़तालीस, बारह चौके अड़तालीस है ना, तो बारह सही दो बटे नहीं, बारह चौके अड़तालीस, हाँ दो बटे चार, मतलब तो इसको दो कम दो, मतलब दो दूना चार कट जाएगा, तो बारह सही एक बटे दो आपका उत्तर हो जाएगा। बात समझे ना, बारह सही दो बटे चार आ रहा है तो दो बटे चार का मतलब एक बटे दो होता है, तो हो गया काम। तो इस तरह से इसको करेंगे सॉल्व, है ना, बहुत ही खास था। अब ये वाला सवाल है दो हज़ार पर पचहत्तर प्रति हजार वार्षिक दर पर दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? कमेंट्स में इसका उत्तर आप लोग देना, ये आपके लिए होमवर्क है, तो उत्तर जरूर देना सब लोग जो लोग अभी तक देख रहे हो, ठीक है। और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाना। जो बोलोगे, जिस टॉपिक पे बोलोगे, जैसे बोलोगे वैसे पढ़ाऊंगा, कोई कमी नहीं होगी। ये मत सोचा करो कि भीड़ कम है, तो भीड़ कम है इसलिए क्योंकि शुरू किया हूँ अभी, लोग है मिलियन अगर है तो भी देखेंगे, नहीं तो नहीं देखेंगे। ऐसे लोग फेल हो जाते हैं अक्सर, जो भीड़ देख के चलते हैं, भीड़ देख के पढ़ते हैं, ऐसे लोग अक्सर असफल रहते हैं अपने जीवन में। तो इसलिए आपको भीड़ देख के नहीं, समझ बूझ के काम करना है लाइफ में। तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि जल्दी ग्रोथ हो, ठीक है। तो बताना सब लोग जो नाम मैंने रखा है वो अच्छा है कि नहीं अच्छा है। तो बस दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत।